नमस्कार फ्रेंड्स जेनुन निजन साकेड़ी में आपका स्वागत है मैं बलवन सिंग राठोड आज आपके सामने टोपिक फोर लेके आया हूँ हम एचमसी प्रोग्रामिंग का तो एचमसी प्रोग्रामिंग के अंदर हम हमारा जो नया टोपिक है उसके बारे पढ़ेंग मशीन कॉडिनेक सिस्टम पर बनाई है मैंने सके अंदर और कोड़नेक सिस्टम एड करूँगा तो कहीं स्टूडियन्स कण्फिज हो सकते हैं इसलिए हूँ अस वीडियो को मेरी नेक्स्ट वीडियो के अंदर बनाऊगा उस टोपिक को सबस्क्राइब बात करते हैं जब आप इंडरों के अंदर जाते हैं तो आपसे कई दफाई चीज मूझी लियाती क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर वीमसी के साथ एच-एमसी की डीमांड भी काफी हो गई है तो कहीं इंडस्ट्री में हम को एच-एमसी भी मिलती है तो इसके लनको सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें वीडियो को ताकि मुझे मोटिवेशन जिलता रहे है तो लेटस्ट अप 151 जो होता है वो position represent करता है machine की. Machine की axis की position को represent करेगा ये. तो उसको हम machine coordinate system बोलते हैं. Machine coordinate system selection कैसे करते हैं? ये आपको x, y, z, b, 4 axis के बारे में बता रहूँ. Machine axis can be programming in mcs, machine coordinate system. अगर आप से mcs पूछ लेते हैं, इंटरो में, तो उसका मतलब भी machine coordinate system ही होता है. इसके लिए code यूज करते हैं, machine coordinate system selection के लिए. कई students को ये पता नहीं होता है code, programming सब कर लेते हैं, और practical काम भी सब कर लेते हैं, बड़ इनकी knowledge नहीं होती है. तो मैं इसके अंदर बता रहा हूँ जी, 53 जो होता है, machine coordinate system selection होता है, आप इसको याद कर लें, यह आप ये काफी important होगा code, और इसका use भी काफी अच्छा होता है. इस example के अंदर मैं आपको बताता हूँ, किस तरह से हम इस code करते हैं, जैसे महालो एक reference point में बना रखा है, plus का, जो निशान नहीं यह बता रहा है, आपका reference point, तो यहाँ पे मैं दो point ले रखे है, P1 और P2, तो X access की बात कुनों, X में दोनो 100 की दूरी पे है, P1 100 की दूरी प तो आप इसको कैसे लिखेंगे, G53, X माइनस 100, Y माइनस 30, जो कि हमारा P1 है, और P2 जो होता है, वो G53, X माइनस 40, और Y माइनस 30, जो यह capital N, triple N में लिखा हुआ है, आप इसकी जगें यह भी उस कर सकते हैं, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, यह special code होते हैं सारे तो उक्राब में machine coordinate system काफी important है, G53 command, तो एक बार आप इसको अच्छे से पढ़ें, याद करें, और मुझे बताएं इसके बारे में आपको कैसा topic लगा है, ताकि मैं और भी आगए कि जो topics HMS is related, वो मैं बता सको, programming मैं भी start नहीं कर सकता हूं, क्योंकि इसके लिए पहले आप आपका base के लिए रोनना जरूरी है, तभी आपको एचीज समझ में आगी, तो friends वीडियो को like करें, comment करें, channel को subscribe करें, और share करें, वीडियो वाच्च करने के लिए धन्यवाद,